Human body की Energy का रहस्य समझने के लिए हमें शरीर के अंदर घटित होने वाले विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाओं को समझना होगा। Human Body की Energy Cell में स्टोर होती है और सेल में एक पार्ट होता है जिसे mitochondria कहते हैं। mitochondria को हम पावर हाउस ऑफ Body भी कहते हैं। भोजन करने से जो हमें Energy मिलती है वह mitochondria में जाकर स्टोर होती है। आइए इस वीडियो में अब हम आपको बताते हैं कि ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होता है। देखिए, भोजन मानव शरीर की ऊर्जा का एक मुख्य स्रोत है। भोजन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट जैसे पोषक तत्व होते हैं जो अपने अलग अलग प्रकार की ऊर्जा को उत्पन्न करने में मदद करते हैं। भोजन से हमारे शरीर को प्राप्त होने वाली ऊर्जा का लगभग 70 to 80% भाग भोजन में मौजूद पोषक तत्वों के द्वारा प्राप्त होता है। नींद से ऊर्जा संचय होती है। नींद से मानव शरीर की ऊर्जा में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन होता है। नींद शरीर और मन के लिए महत्वपूर्ण है और यह ऊर्जा के संचय के लिए एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। ऊर्जा का संचय नींद के दौरान शरीर को विश्राम मिलता है और यह पूर्ण रूप से संचित की गई ऊर्जा का उपयोग करता है। यह संचित ऊर्जा भविष्य में शरीर और मानसिक गतिविधियों के लिए उपयुक्त होती है। जागने से ऊर्जा खर्च होती है। दिन भर जागे रहने से हमारी एनर्जी का व्यय होता है। जब हम सो के उठने के बाद हम सारा दिन अपने जीवन का सारा काम आदि करते हैं तो हमारी ऊर्जा खर्च होती है, अर्थात हमारे दिनचर्या के कामों में हमारी ऊर्जा खर्च होती है। प्राणायाम से ऊर्जा जागती है। प्राणायाम मानव शरीर के ऊर्जा स्तर को जागृत करता है और उसे ऊर्जावान बनाने में मदद करता है। प्राणायाम भारतीय योग शास्त्र में उपलब्ध एक अभ्यास है। प्राणायाम के द्वारा सांस लेने और छोड़ने की विधि का पालन करने से श्वास और प्राणवायु का संचालन सुधरता है। इससे शरीर का ऑक्सीजन लेवल बढ़ता है और उसमें ऊर्जा की उत्पत्ति होती है। यह शरीर को ऊर्जावान बनाता है और अधिक दिनचर्या को संपन्न करने में मदद करता है। धारणा से ऊर्जा केंद्रित होती है। धारणा एक योग की अभ्यास प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति मन को एक विशेष विषय या ध्येय पर संयमित करता है।
यह ध्यान की पहली अवस्था है जिसमें ध्येय की समायोजन और मन की चंचलता को रोकने का प्रयास किया जाता है। जब व्यक्ति धारणा में सफल होता है तो उसका मन ध्येय पर समर्पित रहता है और उसकी मानसिक ऊर्जा ध्येय के केंद्रीय विचारों में समय और ऊर्जा का संचय होता है। धारणा के द्वारा मन को विक्षेपों से दूर रखकर व्यक्ति एकाग्रता की स्थिति में जाता है और ऊर्जा को एक निरंतर धारा के रूप में केंद्रित करता है। ध्यान से ऊर्जा ऊपर की ओर चढ़ती है। ध्यान एक ध्येय पर एकाग्रता और समन्वित ध्यान की स्थिति है जिसमें व्यक्ति अपने मन को शांत करता है और ध्येय के एकाग्र अनुभव को प्राप्त करने के लिए समर्पित होता है। ध्यान एक प्राकृतिक और आध्यात्मिक तकनीक है जो व्यक्ति को ऊर्जावान बनाता है और उसकी अंतर्निहित शक्तियों को जागृत करता है। ध्यान के द्वारा व्यक्ति अपने जीवन को सक्रिय, सफल और खुशहाल बनाने में सहायता प्राप्त करता है। ध्यान के माध्यम से व्यक्ति अपने अंतर्मन के भावनाओं, चिंताओं और तनाव से दूर रहता है और अपने असली स्वरूप को अनुभव करता है। भय से ऊर्जा संकुचित होती है। भय एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें शरीर को खतरे के साथ निपटने के लिए तैयार किया जाता है। यह स्वाभाविक है क्योंकि भय शरीर को उत्तेजित करके उसे संक्रमित होने से बचाता है। भय के समय शरीर और मन विभिन्न रूपों में प्रतिक्रिया करते हैं, जैसे कि दिल की धड़कन बढ़ जाना, श्वास तेज होना, रक्तचाप बढ़ना और श्वेत पड़ना। यह सभी शारीरिक प्रतिक्रियाएं शरीर में अधिक ऊर्जा का उत्पादन करती हैं। भय के कारण शरीर की ऊर्जा की सिकुड़न वाली प्रक्रिया होती है, क्योंकि शरीर तत्पश्चात तत्काल ऊर्जा का उपयोग करता है जो किसी विपदा से निपटने के लिए जरूरी होता है। यह ऊर्जा शरीर को लड़ने या पलायन करने के लिए तैयार करती है और शरीर को अत्यधिक तनाव में रहने से बचाती है। वासना में ऊर्जा नीचे की ओर बहती है। वासना एक संस्कार होता है जो हमारे मन में समय समय पर उत्पन्न होता है। यह विभिन्न अनुभवों, विचारों और क्रियाओं के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होता है और हमारे व्यक्तित्व, विचारधारा और भावनाओं को प्रभावित करता है। वासना में ऊर्जा का संचय होता है जो शरीर और मन को विशिष्ट विचारों और भावनाओं के प्रति आकर्षित करता है।
वह व्यक्ति को विक्षेपों में ले जाती है और उसकी ऊर्जा को नकारात्मक रूप में प्रभावित कर सकती है। इसलिए वासना में ऊर्जा नीचे की ओर बहती है। प्रेम में ऊर्जा फैलती है। प्रेम एक अनूठा अनुभव है जो भावनात्मक और आध्यात्मिक स्तर पर होता है। प्रेम में ऊर्जा का संचय होता है और व्यक्ति के अंतर्मन को ऊर्जावान बनाता है। प्रेम की ऊर्जा विभिन्न रूपों में व्यक्त होती है और उसका प्रभाव व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्तर पर होता है। क्योंकि जब व्यक्ति किसी को प्रेम करता है तो उसके मन में भावनाएं, संवेदना और सकारात्मक भाव होते हैं। यह भावनाएं और संवेदनाएं उसके मन में सक्रिय रहती हैं और उसे सक्रिय बनाती हैं। प्रेम के कारण व्यक्ति को ऊर्जा की अनंत सप्लाई मिलती है और वह उसे जीवन के सभी क्षेत्रों में उपयोग कर सकता है। समाधि में ऊर्जा विराट के साथ एक होती है। समाधि एक ध्यान की अवस्था है जिसमें व्यक्ति अपने विचारों, भावनाओं और अहंकार से पूरी तरह से अलग होकर अविच्छेद्य एक एकीकृत अनुभव में लीन हो जाता है। समाधि एक आध्यात्मिक अनुभव है जिसमें साधक का मन पूर्ण शांत, तनाव मुक्त और अमित आनंद का अनुभव करता है। इसलिए समाधि में ऊर्जा व्यक्ति और विराट के बीच एकीकृत होती है और व्यक्ति अपने असली स्वरूप को पहचानता है जो अनंत शक्ति और आनंद का स्रोत होता है। समाधि का यह अनुभव व्यक्ति को जीवन में विभिन्न क्षेत्रों में सक्रिय बनाता है और उसे सामर्थ्य का अनुभव करने में मदद करता है। सर्वव्यापक में ऊर्जा विलीन होती है। सर्वव्यापी शब्द आमतौर पर भगवान या ईश्वर के गुणों को संदर्भित करता है, जिसका अर्थ है कि वह सभी सत्ता में व्याप्त होता है और सबके अंदर उपस्थित होता है। इस अर्थ में सर्वव्यापी भगवान को कहा जाता है कि वह सभी जगहों में है, सभी सत्ता में व्याप्त है और सभी समय में मौजूद है। सर्वव्यापी भगवान के रूप में ऊर्जा सभी सत्ता में व्याप्त होती है और कभी नहीं विलीन होती। भगवान या ईश्वर सभी को जीवित करता है, सभी का संचालन करता है और सभी को ऊर्जावान बनाता है। उसका शक्ति और ऊर्जा अनंत होती है और उसकी ऊर्जा का संचय कभी नहीं खत्म होता।
आप लोगों को अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसे सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।